Hello everyone and welcome to OnlyIAS। आइए डिस्कस करते हैं India-Middle East-Economic corridor के बारे में, जो एक नया रूट है जो जोड़ता है भारत को यूरोप से। लेकिन क्या ये रूट जो देखने में ऐसा लग रहा है, इसकी कुछ हिस्टोरिकल रेलेवेंस भी है? क्यों आखिर ये रूट बनाया गया जिसमें हम स्वेज कनाल को ना कवर करते हुए एक नया रूट ले रहे हैं, जहां हम मिडल ईस्ट से ग्रीस जाएंगे, ग्रीस से हम यूरोप की तरफ जाएंगे। और क्यों ये जो नया रूट डेवलप हुआ है ये बिल्कुल इस रूट की तरह दिखता है जो आपको यहाँ दिख रहा है, यानी स्पाइस रूट। तो क्यों है ये नया स्पाइस रूट, क्यों इसको डेवलप किया जा रहा है, क्या economic corridor की डिटेल्स हैं और क्या है इसके पीछे की पूरी कहानी कि कैसे यूरोपियंस ने ये रास्ता ढूंढा था जब उन्हें सख्त ज़रूरत थी इंडिया के साथ ट्रेड करने की, और क्या कहानी है वास्को डिगामा की इंडिया का नया रूट डिस्कवर करने की। कहा जाता था Vasco da Gama discovered India for Europe, लेकिन क्या उन्होंने सही में इसे डिस्कवर किया? क्योंकि पहले भी यूरोप वाले ट्रेड करते थे, तो हम इसे क्यों कहते हैं द डिस्कवरी, और क्यों वो थी एज ऑफ डिस्कवरी यूरोप की, वो सब कवर करेंगे हम इस वीडियो में। सबसे पहले बात बात करते हैं इस economic corridor की, जिसमें सी रूट है, रेल रूट है और जो कनेक्ट करता है इंडिया को यूरोप से। अगर आप देखें तो यहाँ आप इंडिया से आप ओमान, दुबई, सऊदी अरेबिया होते हुए इसराइल जाएंगे और वहाँ से फिर ग्रीस जाएंगे और फिर वहाँ से यूरोप जाएंगे। तो ये एक ऐसा रूट है जो बिल्कुल एक नए स्पाइस रूट की तरह है। पुराना स्पाइस रूट क्या था? क्योंकि पहले सारे मसाले केवल इंडिया या इंडोनेशिया के आसपास ये जो आइलैंड्स हैं यहाँ मिलते थे, तो रूट कुछ ऐसा हुआ करता था कि इस रूट से लोग गल्फ जाते थे, वहाँ से होता हुआ ये रूट पहुँचता था यूरोप तक। याद रखिए पहले स्वेज कनाल नहीं था। तो ये जो रूट है ये एक नया स्पाइस रूट बनाने की शुरुआत है। कहा यह जा रहा है ये नया स्पाइस रूट इसलिए भी बन रहा है ताकि वो चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को काउंटर कर पाए। लेकिन इसका खुद का एक इतिहास है, वो इतिहास क्या है ये भी समझते हैं। देखिए आईमैक या आईएमईसी जिसे हम कहें, इसके दो रूट बन रहे हैं। एक ईस्टर्न कॉरिडोर जो इंडिया को अरेबियन गल्फ से जोड़ेगा और नॉर्दर्न कॉरिडोर जो गल्फ को यूरोप से जोड़ेगा। इसमें रेल लिंक्स है, शिप लिंक्स है, इवन हमने इंफॉर्मेशन लिंक्स भी जोड़े हैं क्योंकि डिजिटल केबल भी बिछाई जाएगी जो इनको इंटरनेट कनेक्टिविटी भी और तेज़ प्रोवाइड करेगी। डेटा केबल बिछ रहा है, हाइड्रोजन सप्लाई सप्लाई लाइन की बात चल रही है, तो हाइड्रोकार्बन, ट्रेड, एनर्जी, हर सेक्टर में ग्रोथ की भयंकर संभावना। लेकिन आखिर में यह नया रूट क्यों? क्योंकि और स्वेज कनाल तो है ही ना, तो हम स्वेज कनाल क्यों नहीं पकड़ के जा रहे, इतना लंबा रूट बना रहे हैं? कि पूरी कहानी यह है कि आप स्वेज कनाल को बाईपास करने की कोशिश कर रहे हैं। स्वेज कनाल बनाया इसलिए गया था कि इस रूट में ना फंसना पड़े, और आज ये टाइम आ गया कि हम स्वेज कनाल को ही बाईपास करने की कोशिश कर रहे हैं। क्यों, कहानी है क्या है, ये देखते हैं इस वीडियो में। इसके अलावा एक चीज़ और, ये जो प्रोजेक्ट है इसका सपोर्ट कर रही है PGII, partnership for global infrastructure investment, क्योंकि जो रेल एंड शिपिंग कॉरिडोर है ये इसका भी पार्ट है, जो कि जी सेवन नेशन का एक प्रोजेक्ट था। तो काउंटर बी आर आई, काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की बात यहाँ की गई उनके द्वारा भी। तो ये पूरी कहानी इससे रिलेटेड है। लेकिन थोड़ा पीछे जाते हैं और जाते हैं उस समय में जब ट्रेड डेवलप तो हुआ था लेकिन यूरोप के पास वो टेक्नोलॉजी नहीं थी और उन्हें चाहिए होते थे मसाले। अगर मैं आपको बताऊं तो एक इजिप्शियन ममी के नॉस्ट्रल से, उनकी नाकों से आपको मिला है क्या, तो काला नमक, ब्लैक पेपर। तो वो कहानी है, एक बहुत ही खास कहानी है। देखिए, mummified remains of Ramesses the Great, इनके नाकों से पेपर कॉर्न्स, काले नमक के जो वो छिलके से होते हैं वो मिले थे। तो वो दिखाता है कि किस तरह से जो स्पाइस रूट था वो पहले एग्जिस्टेंस था, एग्जिस्टेंट करता था और क्या कहानी थी उसकी। देखिए, नॉर्मली सारा का सारा स्पाइस या तो यहाँ होता था या तो यहाँ होता था, और ये सारा स्पाइस जाने का रास्ता था इंडिया से, ये लैंड रूट होते हुए आप यहाँ पहुँचते तो यहाँ से फिर वाया सी रूट यूरोप की चीज़ें जाया करती थी। उस समय तक जब यहाँ पे एक बहुत बड़ी रोमन एम्पायर थी, तब उनका कब्जा इस पूरे इलाके पे ऊपर हुआ करता था, यहाँ तक उनका एम्पायर ज़्यादा स्प्रेड था, तो वो आराम से इस रूट का इस्तेमाल करते हुए अपने लिए मसाले इंडिया से लेके जाते थे। और इसके लिए बहुत सी कहानियाँ बना के रखते थे कि इंडिया के साथ ट्रेड करना बहुत मुश्किल है, जो रास्ते हैं उनमें ड्रैगन्स हैं, पुरानी बातें अगर कही जाए तो बहुत सारी थी ताकि कोई और ये रूट पे ना आए। तो रोमन ट्रेडर्स, जब रोमन एम्पायर ख़त्म हुआ तो उसके बाद बिल्कुल यूरोप का रूट कोई नहीं था इनके पास कि वो कहीं से भी इंडिया से मसाले ला पाए। तो वो बेचारे यूरोपियंस क्या करते थे, अरेबियन जो ट्रेडर्स होते थे इनको बहुत तगड़ी फीस देते थे, बहुत सारे पैसे देते थे, गोल्ड देते थे। ये गोल्ड देने के बावजूद उनको फिर वो स्पाइसेस मिलता था। तो it was like gold versus versus spice, क्योंकि इतना महत्वपूर्ण हुआ करते थे मसाले उस समय के। तो ये रूट हुआ करता था इनिशियली लैंड रूट भी। और जब ये सब जो ओल्ड रोमन रोमन एम्पायर का ट्रेड रूट था ये आपको यहाँ से दिखेगा, बिल्कुल वैसा ही रूट है, यहीं के थ्रू या तो यहाँ से, हालांकि यहाँ तब सुएज कनाल नहीं थी, याद रखिए, लैंड रूट, या तो यहाँ से ट्रेड हुआ करता था इंडिया और यूरोप के बीच में, यूरोपियन एम्पायर्स के बीच में, ताकि वो यूज़ कर पाएँ स्पाइसेस को, जिससे उनके खाने में क्या स्वाद बढ़े। कहा जाता था कि स्पाइसेस के अंदर जादुई शक्तियाँ होती हैं क्योंकि इनसे लोग बीमार कम पड़ते हैं, खाना टेस्टी हो जाता था इनका। और यहाँ तक कि ये कहा जाता कि शायद अब यूरोप का सारा सोना ना चला जाए इस स्पाइस के ट्रेड में ही। तो जो इतिहास है उसमें दिखता है हमें रोमन एम्पायर के साथ केरला के मुजरिस के ट्रेड हुआ करते थे। जो ग्रीक नेविगेटर्स थे उन्होंने पता लगा था कि भाई कि मानसून की विंड बहती है, हिप्पलस ने, कि इस मानसून मानसून की विंड का इस्तेमाल किया जाए तो आसानी के साथ इंडिया तक मानसून के महीने में पहुंचा जा सकता है, हवाएं उस तरफ बहती हैं। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि मुजरिस वगैरह जो बड़े पोर्ट डेवलप हुए केरला में, और कैसे इंडिया और यूरोप के बीच में ट्रेड हुआ करता था, पर मोस्टली फॉर द स्पाइसेस। फिर ख़त्म हुई रोमन एम्पायर, उसके बाद शुरू हुआ सर का दर्द यूरोपियन कंट्रीज़ के लिए, कैसे हम एक नया रूट ढूंढें क्योंकि पैसे सारे ख़त्म हो जा रहे हैं। और तब आते हैं हमारे एम्परर ऑफ स्पाइसेस, क्योंकि ये लोग वो थे जिन्होंने इंडिया के मसालों को यूरोप भेजने का नया रास्ता निकाला, वो थे वास्को द गामा। तो इन्होंने इंडिया को नया नया डिस्कवर नहीं किया था, पहले भी नहीं पता था इंडिया है जहाँ पे बहुत से मसाले हैं, बहुत सी चीज़ें हैं। इन्होंने एक नया रूट डेवलप किया क्योंकि पोर्तुगाल ने उस समय सोचा कि भाई हमें अब चाहिए नया रूट, तो ये गए थे इस तरह। इन्होंने पहले ये वाला रूट पता नहीं था कि आप अफ्रीका के नीचे से भी जा सकते हो, तो इन्होंने ये रूट पकड़ा और ये पहुँचे इंडिया। लिस्बन से आए केप ऑफ गुड होप को क्रॉस करते हुए मोम्बासा पहुंचे, वहां से मलिंदी और फिर वहां से कालीकट पहुंचे, जहां पर उनको गुजराती एक सेलर मिला था जिनको लेके गया मालाबार कोस्ट तक। और फिर शुरू हुई इंडिया के साथ पहले पोर्तुगाल का ट्रेड और उसके बाद जो हुई ग्रोथ शुरू इंडिया और यूरोप के ट्रेड की। ये है पूरी कहानी। तो ये ट्रेड रूट्स जो डेवलप होने शुरू हुए, उन्होंने साबित किया कि कैसे अगर आप एक नया रास्ता ढूंढो तो आपका जो कंपटीशन है आप उसको साइडलाइन कर सकते हो। तो जब ये नया स्पाइस रूट जो पहले हुआ करता था, जो इंडिया से होते हुए यहाँ से गुजर के आपको यूरोप तक ले जाता था, ये कुछ वैसा ही है, एक नया जोड़ता है इंडिया को यूरोप तक। और इस रूट की वजह क्या है? क्योंकि अब इन्हें डर है चाइना के बीआरआई का। एक टाइम पे जब स्पाइस रूट बहुत ज़्यादा प्रचलित हुआ करता था, जो रूट फॉलो हुआ था, उसी ने पूरी दुनिया में मसालों का व्यापार फैलाया था, क्योंकि मसालों में बहुत ज़्यादा पैसा था और स्पेसिफिकली जो यूरोपियन ट्रेडर्स थे उनको बहुत फ़ायदा होता था, क्योंकि उन्हें लगने लग गया था कि यूरोप की अरब के जो ट्रेडर्स थे जिन्होंने इस पूरे रास्ते पर मोनोपोली जमा ली थी, उनसे उन्हें लग गया था कि उनको तो फ़ायदा ही नहीं होगा अगर इस तरह इनके कब्जे में पूरा का पूरा लैंड रूट रहा। तो उन्होंने सोचा क्यों ना हम एक अलग लैंड रूट बनाएं और क्यों ना एक अलग शिप रूट बनाएं और जो डेवलप किया जाए। और जब उन्होंने वो डेवलप किया तब उनके लिए रास्ता मिला इंडिया का। और फिर आते हैं वास्को ड गामा और वो नया route Cape of Good Hope के थ्रू उनको नया रास्ता मिलता है और ये पूरा रास्ता कब्जे में आता है। बाद में तो हालांकि पूरे यूरोपियंस का कब्जा पूरे एशिया अफ्रीका के ऊपर हो गया, तो ये रूट भी खुल गया। फिर यहाँ से स्वेज कनाल बना दी गई, तो मेडिटेरेनियन के थ्रू आसानी से शिपिंग रूट्स डेवलप हो गए फ्रॉम इंडिया टू यूरोप। तो अभी जो नया स्पाइस रूट ये डेवलप हो रहा है, असल में जो पहले वर्चुअल मोनोपोली किसकी थी, अरबिक ट्रेडर्स की, उसको तोड़ते हुए ये डेवलप हुआ था नया वाला रूट पुराने स्पाइस रूट पे जब उनका कब्जा हो गया था। आज कहानी ये है कि जो हमारा स्वेज कनाल और जो पूरा ये रूट है, इसके ऊपर किसी और ट्रेडर का कब्जा है, उसका नाम है चाइनीज़। तो चाइना का बढ़ता दबदबा जो इस रीजन पर है उसको काउंटर करने के लिए आज के टाइम में ये एक ग्रुपिंग, एक नया कॉरिडोर डेवलप होते हुए दिख रहा है, जहां इंडिया, अरब और यूरोपियन कंट्रीज तक ये ट्रेड रूट जाएगा। इसमें खास बात यह है, सबसे कमाल की बात अगर आप देखो, सबसे बड़े दुश्मन जो वेस्ट एशिया के हम कहते हैं सऊदी अरेबिया और इसराइल। ये रूट अगर आप देखो तो इंडिया से दुबई, दुबई से ओमान, दुबई होते हुए आपका हाइफा पोर्ट, ये कहाँ पर है? इसराइल में है। अल हरीता, ये शहर कहाँ पर है? सऊदी अरेबिया में है। अल हरीता से आप जॉर्डन जाएंगे वाया लैंड रूट, और फिर जॉर्डन से आप हाइफा होते हुए ग्रीस जाएंगे, ग्रीस का ये पिरायस जो पोर्ट है वहाँ, फिर यहाँ से होते हुए आप यूरोप एंटर करते हैं। तो ये जो नया रूट है इसमें ऐसी कंट्रीज है जनरली जो हम इमेजिन नहीं कर सकते साथ आते हुए। तो ये दिखाता है कि एक के बदले में जब दूसरा रूट आप तलाशे तो ज़रूर बन सकता है। हम पुरानी हिस्ट्री की तरफ वापस जा रहे हैं, जैसे चाइना ने पुराना सिल्क रूट ढूंढा और कहा कि हम पुराने सिल्क रूट को जिंदा करेंगे, और इस रूट के हिसाब से उन्होंने अपना belt and road initiative launch किया जिसमें वो यूरोप, एशिया, अफ्रीका को जोड़ रहे हैं। उसी तरह we are revisiting history by creating a route which resembles like the spice route. अगर आप देखें तो इसमें कितने सारे पार्टनर्स हैं, तो इंडिया से लेके फ्रांस, जर्मनी, इटली, अगर हम पीजीआई को इसमें जोड़ लें तो बहुत ज़्यादा इसके अंदर आपको एक पार्टनरशिप दिखती है जहां बहुत मेजर कंट्रीज हैं। तो एक ऐसा रूट बनेगा जो सीमलेस होगा, कनेक्टिविटी बढ़ाएगा from South East Asia, South Asia to Europe completely. तो ये कहानी है, इसी की वजह से हम देख रहे हैं ये नया रूट जो हमें याद दिलाता है द ओल्ड स्पाइस रूट की, the old and the new spice route, India Middle East Europe corridor. तो ये था आज का वीडियो, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching OnlyIAS.